नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज 27 वर्ष की महिला के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, वर्तमान समय में वैवाहिक जीवन में कुछ परेशानियाँ चल रही हैं, दूसरी आगे की जिंदगी कैसी रहेगी और हथेली पर क्या अच्छी खराब अवस्था बनी है, इन सारे विषयों पर इनको जानकारी चाहिए। तो निश्चिंत रहिए, आपके सारे ही क्वेश्चंस पर हम विचार करेंगे। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है बहुत एक्सपेक्ट से, क्योंकि इनके हथेली पर कुछ ऐसी पॉजिटिविटी है जो इंसान को बहुत अमीर बना सकती है। इनके सूर्य पर्वत पर एक ज़बरदस्त अवस्था मौजूद है जहां पर से इंसान काफ़ी ज़्यादा भाग्यशाली होते हैं। अगर वो अपना काम करेंगे तो अपने लिए, या किसी के घर जाएंगे या जाएंगी तो उनके लिए। समझना, इनके हथेली पर सूर्य पर्वत पर कुछ ऐसी अवस्था मौजूद है जहां पर से इंसान काफ़ी भाग्यशाली होते हैं। जिंदगी पर नेम फेम पैसा सभी देता है ये साइन। और अगर ये किसी पर आश्रित रहेंगे, चाहे वो आपके हस्बैंड हो या आपके पति हो, तो वो उनके लिए तो आप भाग्यशाली होंगे, क्योंकि अगर आपके ज़िंदगी पर किसी चीज़ का सुख उठाना लिखा है और आप हाउस वाइफ हैं और आप कोई किसी प्रकार का कार्य नहीं कर रही हैं, तो नो डाउट आपके भाग्य से आपके पिताजी या आपके हस्बैंड जरूर राइज करेंगे। तो शादी के पहले पिताजी, शादी के बाद आपके हस्बैंड। ये काफ़ी समय में आपने देखा होगा कि बहुत सी ऐसी महिलाएं होती हैं जिनकी शादी के पहले भी वो भाग्यशाली होती है, शादी के बाद भी, पहले पिता के लिए, बाद में अपनी, अपने हस्बैंड के लिए। तो ऐसी कुछ अवस्था आपके हथेली पर मौजूद है। तो बस इस चीज़ को लेके ही मैं टिप्पणी करना चाहता हूं। और क्यों वैवाहिक जीवन में आपकी परेशानी चल रही है ये भी मैं दिखाऊंगा, और इसका निराकरण आप क्या कर सकती हैं इस ये बताने का भी मैं प्रयास करूंगा, और क्या आसार है ठीक होने के, इस पे भी एक प्रकाश डालने का कोशिश करूंगा। तो सारी चीज़ों को सुन के स्पष्टता से मैं दिखाऊंगा। तो पहले आपकी पॉजिटिविटी को देखेंगे, फिर आपके नेगेटिव चीज़ों को देखेंगे, तीसरे आपके क्वेश्चंस की तरफ चलेंगे, चौथे आपके हथेली का पूर्णतः विश्लेषण करेंगे। तो चार तरीके से आपके हथेली को देखा जाएगा। तो पॉजिटिव चीज़ों में अगर हम बात कर लें तो सबसे पहले सूर्य पर्वत पर नजर जाती है। ऐसा क्या इंडिकेशंस बन गया जो इतनी खास हो गई है हथेली, देखना। पहले तो एक सूर्य रेखा एग्जैक्टली यहां पर से और कुछ आपके स्क्वायर्स बने हैं, और फिर यहीं पर से एक फिशनुमा आकृति का फॉर्मेशन जहां पर से नेम फेम को दर्शाती है और जिंदगी पर तरक्की को दर्शाती है। आगे भी एक सूर्य रेखा बन रही है, तो एक से ज्यादा सूर्य रेखा, एक नौकरी प्राप्ति के योग आपके हथेली पर भी थे। अगर आप नहीं करना चाहती या नहीं करती तो आपके भाग्य से आपके हस्बैंड राइज करेंगे, या किसी प्रकार का आप कार्य शुरू करो तो आपकी तरक्की गारंटी है।
तो ये एक तो सूर्य रेखा की बात है, आगे में देखो सूर्य रेखा बन रही है, तो ये एक अच्छी अवस्था। दूसरी देखें तो आपकी फेट लाइन, फेट लाइन थोड़ी सी गड़बड़ गड़बड़ सी है कहीं कहीं पर, ये नॉर्मल है, ये बहुत ज़्यादा गड़बड़ तो नहीं, नॉर्मल है, इसके फल को बताया जाएगा। और आगे की फेट लाइन बहुत अच्छी है, पॉजिटिव ही है, ये पॉजिटिव है। और दो कुछ दो तीन ब्रांचेस आपके हथेली पर मौजूद है भाग्य रेखा के। और स्ट्रांग जीवन रेखा और पॉजिटिविटी में अगर हम देखें तो देखो जीवन रेखा क्या गदर है, एकदम गजब। बाकी स्ट्रांग आपकी लाइंस, जो ये सारी प्रोग्रेस लाइन है, जो ऐसे जातकों की जिंदगी बड़ी अच्छी बीतती है। मान लो आपकी समय समय पर तरक्की के योग बने हुए हैं, तो नो डाउट आपके भाग्य से तरक्की होगी, नो डाउट आपके भाग्य से घर में कुछ नई नई चीज़ें बनेंगी या फिर ज़िंदगी पर कुछ नए नए चीज़ होंगे। अगर यही सेम कंडीशन आपके हस्बैंड के हथेली पर बना होगा तो तरक्की दुगनी होती है। ऐसे ही तो होता है। आपने सुना होगा शादी के बाद बहुत राइज कर गए वो व्यक्ति, क्यों कर गए? एक तो पहले उन्होंने अपनी वाइफ का कदर किया, दूसरा कि उनकी वाइफ काफ़ी भाग्यशाली होगी। अगर नहीं भी है, कुछ थोड़ी कम भी है ना, तो कदर करना चाहिए, ये एक बहुत ज़रूरी चीज़ है। तो फिर तो प्रॉब्लम होगी नहीं कभी अगर आप कदर करोगे तो। और इनके हथेली पर तो इतनी अच्छी अवस्था है, इनका तो कदर करना ही चाहिए, एकदम करना चाहिए, क्योंकि अगर कुछ चीज़ें आपके हथेली पर पॉजिटिव वे में है, पॉजिटिव वे में तो मतलब इंसान भाग्यशाली है। अगर किसी के लिए भाग्यशाली शब्द का प्रयोग किया जा रहा है तो आप भी तो समझो उसको भाग्यशाली। एक बात और होती है कि विनाश गरी विपरीत बुद्धि। मान लो कि किसी के हथेली पर राहु रेखा होती है बहुत ज़्यादा, एक स्टोरी बहुत छोटा सा, ये किसी की ज़िंदगी बदलने में पूरा पूरा काम करेगी ये स्टोरी। किसी के खेत में सोना उपजा, उसको ये आभास नहीं था कि उसके खेत में सोना उपजा, वो सर पर हाथ रख के बैठ गया कि पता नहीं क्या हो गया, तो फसल भी नहीं हुआ, ये पता नहीं क्या चमकीला चीज़ हो गया, इसको मैं क्या करूंगा नहीं करूंगा पता नहीं। तो जिसके खेत में सब्जी उपजा था उसको पता था सोने का इंपॉर्टेंस, तो वो उसके पास गया और बोला कि देखो तुम मेरा खेत तुम ले लो और मैं तुम्हारा खेत ले लेता हूँ। तो देखो कितना फ़ायदा हो गया उसको। शॉर्ट में कहानी निपटा रहा हूँ। तो बात यही है कि अगर आपको ये चीज़ कोई समझाने वाला मिल रहा है कि आप कुछ गलत कर रहे हैं, किसी के लिए भी, किसी के लिए भी मैं यह बात का यूज़ कर रहा हूँ और खोल के ही बोलता हूँ कि ये जो भी आपसे जुड़े उनके लिए यूज़ कर रहा हूँ। अगर आपको ये चीज़ पता चल जाए कि आपकी वाइफ या आपकी बेटी बहुत भाग्यशाली है तो उसका सम्मान करना उचित रहेगा। नहीं भी है फिर भी सम्मान करिए, है तो बहुत ज़्यादा करके करिए और किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम्स को मत होने दीजिए। जैसे इनका एक सवाल था वैवाहिक जीवन को लेके, तो वो नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर होगा तो नुकसान इनका नहीं आपका ही है, समझ लीजिएगा। तो ये चीज़ एक मैंने महत्वपूर्ण पहल उठाया, क्योंकि आजकल महिलाओं के साथ काफ़ी अत्याचार हो रहे हैं। ये गलत है, ये बहुत गलत है, ये होना नहीं चाहिए। मैं इनके केस में नहीं बोल रहा हूँ, मैं बहुत से लोगों के केस में बोल रहा हूँ। तो घर की लक्ष्मी वही होती है, उनका हमें सम्मान करना चाहिए, ये बहुत ज़रूरी चीज़ है। जब जिस दिन ये चीज़ आप करने सीख जाएंगे तो लक्ष्मी को ढूंढने के आपको कहीं बाहर जाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, ढूंढने की बहुत दूर दूर आवश्यकता नहीं पड़ेगी, आपके घर में ही है। बस आंख खोल के देखिए तो सही जनाब।
और दूसरी चीज़ होती है कि अगर आपके नसीब में बहुत ख़राब चीज़ होगा या बहुत तकलीफ लिखा होगा तो कहाँ से आपको अच्छा चीज़ मिल जाएगा। तो विनाशगरी विपरीत बुद्धि एक परिचय मैं करा रहा हूँ आपके लिए या उन सभी के लिए कि अपने घर की औरतों का सम्मान करें। तो ये इनके कुछ हथेली पर अवस्थाएँ बनी हुई थी जहां पर से प्रोग्रेस लाइन अच्छी थी, मतलब ऐसे जातकों की ज़िंदगी बहुत ही अच्छी रहती है, इसमें कोई संदेह नहीं है। प्रोग्रेस लाइन अच्छी खासी बनी हुई है। तो ये कुछ प्रगति के योग थे, कुछ पॉजिटिव अवस्थाएं थी। अब देखो नेगेटिव अवस्थाएं भी कम नहीं है, ऐसा नहीं सिर्फ मर्दों का गलती होता औरतों का नहीं होता, गलतियां दोनों पक्ष से होती हैं, ज़्यादा कम का डिफरेंस होता है। देखिए इनके एक इंट्रोवर्ट के लाइन्स है, तो ये जब गुस्से में आएंगे ना तो कभी किसी का सुनेंगे नहीं, तो थोड़ा सुनना चाहिए आपको भी, ठीक है, ये भी ज़रूरी है। अगर आपको कुछ चीज़ ठीक करना है तो दोनों ही पक्ष से ठीक करना है, और मैं एक पक्ष का कभी भी डिसीजन नहीं देता हूँ जहां पर मैं palmistry की बात कर रहा हूँ। तो यहाँ पर से थोड़े इंट्रोवर्ट के लाइन से तो व्यक्ति रूडनेस हो सकता है, बहुत सी बातें आप शेयर नहीं करोगी, बहुत सी बातें मन में दबा होगी और अचानक से वो विस्फोट करेगा। तो थोड़ा शेयर करने की आवश्यकता है, चीज़ों को लाइटली लेने की आवश्यकता है। और दूसरी नेगेटिविटी है, ये तो यवाकृति है आपकी माइंड रेखा पर, ये तो मानसिक दबाव के रूप में आपकी माइंड रेखा है, और ये एक से ज़्यादा माइंड रेखा हालांकि ये तो पॉजिटिव है, लेकिन इस समय में जो वर्तमान पीरियड आपका गुजर रहा है यहाँ पर से समस्याएं तो स्टार्ट है तकरीबन एक साल की आयु से, मतलब एक साल से, पिछले एक साल से समस्याएं जिंदगी पर स्टार्ट है मानसिक दबाव के रूप में। तो इस बात को आपके हस्बैंड को समझना है कि आपके जो वाइफ है ना उनका समय ठीक नहीं चल रहा, अगर इनसे बाय the way कुछ गलती हो जा रही है, कुछ भूल चूक हो जा रही है, तो ये समय खराब है। अगर कोई बच्चा आपके ऊपर गलती से पेशाब कर देता है तो वो क्या गलत थोड़ी है, वो तो उसको क्या समझदारी है। तो जब आपका समय होता है तो आप कुछ ऐसे कार्य को करते हैं जो आपको भी सोचने पर मजबूर कर देंगे कि ये मैं कर क्यों रही हूँ या ये मैं कर क्यों रहा हूँ। तो इस बात को आपके अपने ही समझेंगे जो आपसे जुड़े हैं, जिन्होंने आपसे या आपके फेरे के समय ये कसम खाया है कि आपका हर एक परिस्थिति में साथ देंगे, तो वो इस चीज़ को तो वो समझेंगे ना। तो वही चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ, कहीं आपसे गलती ना हो जाए। तो वैवाहिक जीवन में तकलीफ नहीं चलनी चाहिए, इनकी समय ठीक नहीं चल रही है, थोड़ी मानसिक दबाव के रूप में लाइन्स है। और मानसिक दबाव का मतलब ही ये होता है कि समस्याएं ज़िंदगी पर आना, और इससे बड़ा समस्याएं क्या हो सकती हैं कि आपकी घरेलू ज़िंदगी ही खराब रहे। तो बस इस क्लैरिटी को समझना है कि आपको नेगेटिव चीज़ों को नहीं जीतने देना है, आपको हमेशा ही जीतवाना है पॉजिटिव चीज़ों को, हमेशा ही। तो पॉजिटिव चीज़ों के रूप में अगर हम बात कर लें तो अगर खराब समय में किसी से कुछ गलतियां हो रही हैं तो उसको हम गलतियां नहीं मानते, खराब समय को हम एज अ बच्चे के रूप में देखते हैं। तो बचपन में अगर आपके कपड़े पर कोई बच्चा टॉयलेट कर देता है तो उसमें कोई बुराई नहीं है, क्योंकि उसको समझ नहीं होता। तो एक एस्ट्रोलॉजर या एक पामिस्ट आपके खराब समय को बस इस दृष्टिकोण से देखता है कि आपको अभी समझदारी नहीं है, आप में समझदारी की कमी है, आपसे कुछ गलतियां होंगी तभी तो उसको खराब समय कहते हैं। अगर बड़ी गलती नहीं है तो हमें माफ़ कर देना चाहिए। और शादीशुदा ज़िंदगी में क्या बड़ी गलती। और दूसरी चीज़ की बात हम कर रहे हैं कि अब इसको हम कैसे देख सकते हैं दूसरी तरह से।
कि मान लो इनके हाथ पर कुछ नेगेटिव चीज़ों का योग है, तभी तो ज़िंदगी पर तकलीफ आ रही है, नहीं तो क्यों आती। और इस चीज़ को अगर आपके अपने जो है समझ जाएंगे तो फिर तकलीफ तो वहीं ख़त्म हो जाएगी। आप भाग्यशाली थी या आप भाग्यशाली हैं, तभी तो मैं इस चीज़ का आपको आज परिचय करा रहा हूं। और इतनी क्लैरिटी से ना पूरा दुनिया घूम लो, पूरा दुनिया घूम लो, कहीं भी हाथ दिखा लो, गारंटी हमारी है, कोई नहीं बता पाएगा और कोई बताना चाहता भी नहीं है, अगर उसको आता भी होगा तो। ये मैं क्यों बोलूँगा कि मैं ही सब सर्वज्ञानी हूँ या मैं ही सर्वशक्तिमान हूँ, ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन अगर किसी को आता भी होगा ना तो वो इतना टेंशन नहीं लेता, लेकिन मैं तो टेंशन लेता हूँ। और मैं चाहता हूं कि इस 20 मिनट की वीडियो में या 22 मिनट की वीडियो में या 23 मिनट की वीडियो में जो भी हमारे ड्यूरेशन होते हैं वीडियो के, उसमें मैं इतना क्लियर कर दूं आपको कि आपको फिर कभी कोई कन्फ्यूजन्स ना हो। बाकी अगर आपको पसंद आ रहा तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। तो ये नेगेटिविटी के रूप में चीज़ें थी। बाकी हार्ट लाइन पर भी इमोशंस आपके भरे पड़े हैं, तो इमोशनल व्यक्ति हैं आप, जल्दीबाजी में निर्णय लेंगे और गुस्सा जल्दी आ जाता है। इस केस में एक नेगेटिव इंपैक्ट आपके ज़िंदगी पर यह पड़ रहा है। एक तो काफ़ी इंट्रोवर्ट है, दूसरा इमोशंस है, तो आपको हमेशा ही लगेगा कि आप सही हैं, सामने वाला गलत है। ये खामी होती है ऐसे जातकों में, इन लोगों को हमेशा ही ये फील होता है। और जब ये फीलिंग्स आपके अंदर आ जाएगा ना तो ऐसे भी तकलीफ दे ज़िंदगी है। तो इस फीलिंग्स को आपको भी निकालने की आवश्यकता है। आज के वीडियो के बाद इस चीज़ को आप निकाल दीजिए, जितना जल्दी हो इस चीज़ को निकाल दीजिए, क्योंकि ये आपके लिए ही फायदेमंद रहेगा। तो ये दो नेगेटिविटी थी। तो कुछ नेगेटिविटी के रूप में और भी चीज़ें हैं, जैसे बुध पर एक हल्का सा मोल प्रतीत हो रहा है, हालांकि इस मोल में कोई भी स्ट्रेंथ नहीं है, तो इसके कोई भी साइड इफेक्ट आपके ज़िंदगी पर नहीं आने, तो इस चीज़ को यही भूल जाइए। ये दो तीन चार नेगेटिविटी आपके हाथ पर थी, बाकी कुछ और है तो मैं जरूर परिचय करा दूंगा। और क्यों तकलीफ आया, बृहस्पति में तकलीफ तो है, बहुत ज़्यादा ही तकलीफ है, इसके लिए मैं आपको उपाय दूंगा, वो बहुत ज़रूरी है कि आप उपाय करें। बाकी डिस्टर्ब शुक्र बल है, जहां पर से वैवाहिक जीवन में तकलीफ को तो ये भी इंडिकेट करती है, बहुत ही आराम से ये चीज़ों का परिचय करा देती है कि वैवाहिक जीवन में तकलीफ तो होंगी, लेकिन हमें झेलना है, हमें संभलना है, हमें सीखना है, हमें समझना है और हमें आगे बढ़ जाना है। मतलब हमें अपने ज़िंदगी पर तकलीफ नहीं आने देना है, अगर कोई व्यक्ति आपको इस चीज़ का परिचय करा रहा है तो। ठीक है जी, चलिए, ये एक शुक्र वलय के रूप में कुछ डिस्टर्ब अवस्थाएं थी, तो ये कुछ नेगेटिविटी आपके हाथ पर थी। बाकी आगे की ज़िंदगी के लिए आपका जो प्रश्न था अभी उस पर भी हम चलेंगे। तो अभी आपके 27 वर्ष की आयु है, बचपन से ही काफ़ी इंडिपेंडेंट रही है, प्रोग्रेस लाइन था, एजुकेशन डिग्री आपने पूरी की है, और एक प्रगति के रूप में कुछ लाइंस थी जो आपके तकरीबन 21वें साल की आयु में थी। और एक देखो राहु लाइन देखो क्या दिख गया ना 26 में 27वें में, स्ट्रांग एक राहु लाइन 26 में 27वें में। अगर डेढ़ साल और आपने संभाल लिया ना तो फिर चीज़ें अच्छी रहेंगी, क्योंकि आपके अट्ठाईसवें साल में प्रगति का योग है। और इसके लिए ये डेढ़ साल की अवधि जो आपकी तकलीफ दे गुजर रही है और अभी वर्तमान में आप फेस कर ही रही हैं, इस चीज़ को आपने बस केयर करके संभाल के बचा लिया ना इस अवधि को, इसमें आप नर्वस नहीं हुई, इसमें आप बहुत ज़्यादा फेंट नहीं की, तो आगे की ज़िंदगी आपकी अच्छी है, क्योंकि अट्ठाईसवें उनतीसवें साल में एक प्रगति के योग है। और इस चीज़ को बचने के लिए, इस चीज़ से बचने के लिए या इस चीज़ से लड़ने के लिए जो भी एक एक्स्ट्रा उपाय मैं आपको ज़रूर दूंगा। ये उपाय बहुत जल्दी और बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप करें। एक उनतीसवें साल में प्रगति है, फिर तकरीबन एक बत्तीसवें में, फिर एक छत्तीसवें में, फिर एक उनचालीसवें में, फिर एक बयालीसवें में, फिर एक तैंतालीसवें में, फिर एक पैंतालीसवें में, फिर एक सैंतालीसवें में, फिर एक आपकी तकरीबन उनचासवें में, फिर एक इक्यावन में। मतलब इक्यावन वर्ष तक तो कंटिन्यू आपकी तरक्की है, फिर तकरीबन एक पचपनवें में, फिर एक बहुत बड़ी तरक्की है आपकी फिफ्टी सेवन में, फिफ्टी नाइन में, सिक्सटी ईयर्स में, सिक्सटी टू में है, और तकरीबन आप देख लो सिक्सटी फोर में, फिर वहाँ से एक ट्रायंगल है जो तकरीबन आपके सिक्सटी सिक्स तक की बनी है, फिर सेवेंटी फोर ईयर्स में, फिर उसके बाद भी ज़िंदगी आपकी अच्छी है। तो कंटिन्यू बेसिस पर आपकी तरक्की सी बन रही है। बस ये एज एक साल का अवधि आपके लिए ज़्यादा तकलीफ दे है। हालांकि तकलीफ दे तो ये भी एज है यवा आकृति जो तकरीबन आपके ज़िंदगी के बत्तीसवें साल तक चल रही है। तो बत्तीसवें साल तक प्रॉब्लम है, हालांकि उसके बाद दो माइंड रेखाएं दिमाग की तो काफ़ी तेज होंगी, लेकिन इस अवधि तक बत्तीसवें साल तक ज़रूरी है कि आपको सपोर्ट मिले, कोई ना कोई आपको सपोर्ट करे, नहीं तो मानसिक दबाव के रूप में चीज़ें हैं। और इसको झेलने के लिए जो भी एडिशनल उपाय है जो मेरे तरफ से बन पड़ेगा मैं आपको ज़रूर दे दूंगा। तो ये कुछ क्वेश्चंस थे, बाकी आपके हथेली पर क्या पॉजिटिव नेगेटिव अवस्थाएं बन रही थी उसके विषय में जानकारी थी। अभी आपके हथेली का हम जनरल एनालिसिस करेंगे, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर करेंगे, तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, देखें, सीखें, समझें। रेक्टेंगल पाम है आपका, तो व्यक्ति बड़े जिद्दी किस्म के होते हैं, और इस रेक्टेंगल पाम पे अगर ये वाले इंडिकेशन दिख जाए ना, फिर तो समझो फिर तो समझो रूडनेस सबसे ज़्यादा आ जाती है। तो बस इस पर आपको नियंत्रण करना है, समझना मेरी बात, इसको इस पर आपको नियंत्रण करना है, जिंदगी आपकी मस्त जिंगा लाला रहेगी। प्लैनेट्स अच्छे हैं, स्ट्रेंथ अच्छी है प्लैनेट्स में, जहां पर से व्यक्ति की पैंसठ परसेंट राज्यों कारक अवस्था है, मतलब जिंदगी अच्छी ही बीतती है, नो डाउट, ये तो अच्छी बात है। बाकी आपकी थंब स्ट्रांग व्यक्तित्व है, इतना बढ़िया थंब तो आपको गुस्सा प्रवृत्ति का बना ही देता है। कुछ अंदर से कमजोरी के योग भी आपके हथेली पर है, जहां पर से व्यक्ति जल्दी घबरा सकते हैं, इसमें कोई कोई भी टेंशन वाली बात नहीं है, ये एक बहुत बड़ी सच्चाई है। बाकी इच्छा शक्ति काफ़ी अच्छी है और आपकी युवा आकृति जब भी सपोर्ट की आवश्यकता पड़ेगी मिल जाएगी। और डिज़ायर्स के काफ़ी अच्छे लाइंस, व्यक्ति काफ़ी डिज़ायरेबल होते हैं, अपनी ज़िंदगी को बड़े अच्छे तरीके से जीते हैं। सेकेंड फैलेंज बड़ा है, झुकने वाली पर्सनालिटी तो आपको बिल्कुल भी नहीं है, और अगर आप प्रयास करती तो अच्छी नौकरी के प्राप्ति के योग भी आपके हाथ पड़ते, वो भी चीज़ें आपके ज़िंदगी पर फलित जरूर होती। बाकी स्ट्रांग थंब है, स्ट्रांग व्यक्तित्व का परिचय करा रहा है, ज़बरदस्त व्यक्तित्व है आपका, इसमें भी कोई संदेह नहीं है।
समझदारी के लूप काफ़ी अच्छी, व्यक्ति बहुत ज़्यादा समझदार होते हैं। इंट्रोवर्ट के लाइंस तो है, यहाँ पर से इंसान गुस्से में तो रूढ़ हो ही जाते हैं। थोड़ा सा गुस्सा कम करिए और इसके लिए भी मैं आपको उपाय ज़रूर दे दूँगा। और मन में कुछ भी मत रखिए किसी के लिए भी, ये बहुत ज़रूरी है आपके लिए। बाकी देखो, बृहस्पति फिंगर छोटी सन की बड़ी तो व्यक्ति बहुत हिम्मती। फ़र्स्ट फलन साढ़े के काफ़ी अच्छे तो व्यक्ति सक्सेसफुल बनते ही बनते हैं। सैटर्न फिंगर लंबा है तो मेहनती भी ज़बरदस्त है। सन और सैटर्न के अटैचमेंट है तो व्यक्ति नियमित भी रहेंगे। और बाकी बुद्ध फिंगर लंबी है, जहाँ पर से व्यक्ति कम्युनिकेशन स्किल वाइज बहुत प्रबल। और अगर टेंड कर रहे तो इंसान बिज़नेस में अच्छे होते हैं। अगर व्यक्ति बिज़नेस के लिए दिमाग लगाएँ या जाएँ तो सक्सेस मिलने के काफ़ी अच्छे आसार हैं। बाकी फिंगर्स लंबी खड़ी है तो क्रिएटिविटी काफ़ी अच्छी है, ऐसे इंसान बहुत क्रिएटिव पर्सन होते हैं, इसमें कोई संदेह नहीं है। तो फिंगर लंबी खड़ी है तो इंसान बहुत समझदार है। तो ये फिंगर्स के विषय में महत्वपूर्ण बातें थी। बाकी चलिए अभी प्लैनेट्स की तरफ़। तो बृहस्पति, कुछ एक धोखा मिलने के योग थे आपके हथेली पर, जहाँ पर से वो मिले होंगे। एक बचपन में तकरीबन आपकी आयु रही होगी ये। सात वर्ष से लेकर नौ वर्ष के बीच में कोई दिक्कतों का परिचय करा रही थी, क्योंकि एक मोल का यहाँ पर इंडिकेशन था। तो उस समय कोई हो सकता है स्वास्थ्य की परेशानी आपको हुई हो। बाकी कुछ आपके प्रोग्रेस लाइन हथेली पर मौजूद है, जहाँ पर से इंसान कहीं ना कहीं नेगेटिविटी को दूर तो करती ही करती है। एक स्क्वायर आपकी मौजूद है, जहाँ पर से इंसान की ज़िंदगी अच्छी रहती है और एक अच्छे पद पर भी आसीन होते हैं, या फिर छत्तीस वर्ष के बाद की ज़िंदगी हम ऑथोरिटी पोस्ट के रूप में देखते हैं। बाकी स्ट्रांग आपकी परोपकार के लाइंस, देखो प्यार से कोई बोलेगा तो आप कर दोगी, ये तो है। परोपकारी व्यक्ति सेवा भाभी है। हालाँकि इस बृहस्पति में भी आपकी तकलीफ़ चली रही है तीस वर्षों की आयु तक, जहाँ पर से तीस वर्ष तक कुछ समस्याएँ आपको देखने को मिल सकती हैं और ये दाम्पत्य जीवन के रूप में ज़्यादा होती हैं। तीस वर्षों के बाद की बृहस्पति अच्छी थी तो ज़िंदगी अच्छी ही रहती है। तीस वर्षों तक आपको संभलने की आवश्यकता है और जहाँ पर से यवा आकृति तो ये बत्तीस तक थोड़ा सा एक्सटेंड कर रहा है, तो बत्तीस वर्ष तक मान के चल लो आप। बाकी इसके रिगार्डिंग शांत के लिए या शांति के लिए मैं एक रेमेडी आपको ज़रूर से दे दूँगा। तो ये बृहस्पति के विषय में बातें थी ये। उसके बाद देखो सैटर्न, यहाँ से दबाव है तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा मेहनती, बहुत ज़्यादा। फिर स्ट्रांग आपकी फेट लाइन दो दो ब्रांचेस के साथ है। घर से दूर का उन्नति आपकी दिख रही है हमें और जिंदगी के लास्ट पीरियड में भी भाग्य रेखा अच्छी है। फिर कुछ लाइंस यहाँ से भी आपके बढ़ के जा रहे हैं, जहाँ पर से व्यक्ति की जिंदगी अच्छी बीतती है, भाग्य रेखा का साथ आपकी जिंदगी के लास्ट तक है और कुछ विदेशी धरती या घर से दूर की उन्नति की तरफ़ परिचय करा रही है। एक डिस्टर्ब शुक्र वाले आपके हथेली पर मौजूद थी, जहाँ पर से इंसान की जिंदगी में प्रॉब्लम्स बत्तीसवें साल तक तो आते हैं और वो दाम्पत्य जीवन में ही होते हैं। बाकी दो दो तीन तीन फेट लाइन तो भाग्य का उमदा साथ आपको मिल रहा है, इसमें कोई संदेह नहीं है। लाइन ऑफ एजुकेशन है तो बेसिक नॉलेज काफ़ी अच्छी है। जो बातें मैं आपको समझाने का प्रयास कर रहा हूं बस उसको समझ लेना है। एक फिशनुमा आकृति का फॉर्मेशन जहां पर से इंसान को नेम फेम मिलता है, तो नेम फेम के लिए प्रयास भी करना पड़ता है। और ये एक डिस्ट्रैक्शंस के योग थे, तो कभी कभार डिस्ट्रैक्शंस आपको हो जाती है, हो जाता होगा, ये नॉर्मल है। हालांकि बहुत स्ट्रांग नहीं थे लेकिन ये नॉर्मल ही है। फिर देखिए स्ट्रांग आपकी एक सूर्य रेखा, आगे भी एक सूर्य रेखा बन रही है, यहां से भी देख लो।
तो व्यक्ति काफी टैलेंटेड है, काफी टैलेंटेड, नो डाउट। बाकी और आपकी सूर्य रेखा बन रही है, आगे भी देखो सूर्य रेखा के ब्रांच है, तो सूर्य रेखा अच्छी होना इसका मतलब है कि इंसान काफी टैलेंटेड है, एक्यूरेसी काफी अच्छी है। किसी भी प्रकार के कार्य को आप करेंगी तो इसमें एक्यूरेसी अच्छी देखने को मिलती है। बस इसी एक्यूरेसी को आपको बना के रहना है और जिंदगी को यूँ ही ठीक करते रहना है। सूर्य रेखा काफी अच्छी, अगर आप प्रयास भी करेंगे तो नौकरी प्राप्ति के योग है। बाकी प्रॉपर्टी के अच्छे सुख के योग आपके हथेली पर बन रहे हैं, जहां पर से अच्छे योग है इंसान को आगे चल के प्रॉपर्टी का सुख मिलता है, इसका परिचय भी हम करा देंगे। सन मरकरी काफी अच्छी है, बुद्धि विवेक से कार्य करने वाली है, बस थोड़ी सी ना कभी कभार हड़बड़ाहट हो जाती है, घबराहट हो जाती है, तो उस चीज को बस समझना है। बाकी कुछ हल्की हल्की लाइंस बन रही हैं, तो यहां पर से इंसान इंटेलिजेंट ही होते हैं, लेकिन थोड़ा सा कभी कभार नर्वस भी हो जाते हैं। बाकी सन मरकरी अच्छी है, काम काज में तो आप काफी अच्छी होंगी, नो डाउट। और अगर आप सरकारी क्षेत्र के लिए जाओ या सरकारी जॉब के लिए प्रयास करो तो कामयाबी के योग भी अच्छे बनते हैं। तो ये सन मरकरी के विषय में था। बाकी मंगल दोनों अच्छा है, हालांकि आपका अपर मार्स तो बहुत अच्छा नहीं है, कुछ एक कोर्ट कचहरी के लफड़े के योग भी आ रहे थे, तो इसके शांति के लिए मैं आपको उपाय दे दूंगा। बाकी मंगल काफी अच्छा है, ये वाला सेकंड वाला, तो इंसान काफी एनर्जेटिक, प्रारंभिक में थोड़ी दिक्कत है तो चिड़चिड़ाहट, घबराहट, परेशानी आ सकती है, तो चिड़चिड़ाहट से दूर रहना है, इसके लिए एक बहुत ही सटीक उपाय मैं आपको जरूर दे दूंगा इस मंगल को ठीक करने के लिए, जहां पर से जो भी नेगेटिव इंपैक्ट है वो दूर रहे। बाकी आपका मंगल ठीक है, मीडियम स्तरीय है, जहां पर से इंसान दीर्घायु होते हैं और हल्की फुल्की पेट की समस्याएं इनको परेशान करती है। इसके उपरांत तो फिलहाल मुझे कुछ नहीं दिख रहा। हालांकि दूसरा मंगल अच्छा है तो आप एनर्जेटिक रहेंगे, लेकिन पहले मंगल से जो साइड इफेक्ट है उसका मैंने परिचय आपको करा दिया। फिर देखिए आपके हथेली पर चंद्रमा, चंद्रमा ठीक है, स्ट्रांग ही है, खराब नहीं है। कुछ एक डिप्रेशन के लाइन बन रहे जहां पर से एक क्रॉस है जो इंसान को कभी कभार डिप्रेसिव कर सकता है और ये वर्तमान में चल ही रहा है, तो ज़्यादा डिप्रेस होने की आपको बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। बाकी स्ट्रांग आपके हथेली पर लाइन्स है जो इंसान की जिंदगी पर यात्राओं का परिचय कराती है। यात्राएं जिंदगी पर होंगी, बड़ी बड़ी भी होंगी, जो आपकी जीवन रेखा से भी थी और आगे के हिसाब में भी यात्रा के योग कंप्लीटली आपके हथेली पर बने हैं। यहां से भी देख लो आपके हथेली पर दो लाइंस एक बुद्ध रेखा के रूप में बन रही है, यह भी एक अच्छी बात है, इसमें भी कोई संदेह वाली बात नहीं है। ठीक है, फिर देखिए स्ट्रांग आपकी एक फिशनुमा आकृति का फॉर्मेशन, जहां पर से आकस्मिक धन लाभ को यह बता रहा है, तो आगे चल के व्यापार भी आप कर सकती हैं। थोड़ी टूटी टूटी सी बुद्ध रेखा है जहां पर से थोड़ी हल्की फुल्की स्वास्थ्य की प्रॉब्लम आपको आ सकती है। फिर कुछ लाइंस आपके हथेली पर है जो भाग्य रेखा देखो यहां पर से, तो हल्की टूटी टूटी सी भाग्य रेखा, हालांकि चंद्रमा अच्छी है, पैसे की फ्लो बनी रहेगी, तो यहां पर से हल्की भाग्य रेखा यहां से टूट गई, तो इसको टूटा हुआ नहीं करेंगे, प्रोफेशन चेंज के योग को बता रही है। यहां से भी एक और भाग्य रेखा है, हालांकि महिलाओं के हथेली पर है तो फिर इसके कोई विशेष दुष्प्रभाव नहीं आते। अभी आपके 27 वर्ष की आयु, वहां से आपकी भाग्य रेखा कवर अप की है, आगे भी भाग्य रेखा है, यहां पर से एक प्रॉब्लम है तकरीबन आपके 30वें साल में, तीस साल के बाद भाग्य रेखा अच्छी ही रही है, बहुत अच्छी तो नहीं है, बहुत अच्छी आपकी भाग्य रेखा छत्तीसवें साल के बाद हुई है। तो तीस साल, छत्तीसवें साल तक थोड़ा मन में ये संदेह या मन में ये द्वंद्व उठ सकता है कि मुझे जो मिलना चाहिए वो नहीं मिल पा रहा, लेकिन छत्तीसवें साल के बाद की गजब की है। हालाँकि प्रगति के योग बने हैं तो व्यक्ति तरक्की ही जिंदगी पर करते हैं। छत्तीस साल के बाद गोल्डन पीरियड है और दो दो भाग्य रेखा के रूप में चीजें बन रही हैं। वर्तमान में तो ये दिख रहा है हमें, अगर आगे कुछ चेंजेस आ जाए तो वो एक अलग बात है। अगर स्ट्रांग फेट लाइन दो ब्रांचेस के साथ तो एक से ज्यादा क्षेत्र से पैसे। और बुद्ध रेखा बन तो रही है लेकिन थोड़ी टूटी है, हालाँकि एक सूर्य रेखा आपकी हथेली पर अच्छी है, जहाँ पर से इंसान को फल तो मिलता ही मिलता है, टैलेंटेड होते हैं, लेकिन इसका फल जब भी मिलेगा आपको जब आप प्रयास करेंगे, तो प्रयास करने की आपको बेहतर आवश्यकता है। बाकी कुछ बुद्ध रेखा के रूप में ये भी चीजें थी जो हल्की टूटी ही थी, इसका तो हम पूर्णतः फल जिंदगी पर नहीं देखते हैं। बाकी स्ट्रांग एक लाइन से जो कि बड़ी यात्राओं की तरफ परिचय करानी है वो तो होनी है आपकी। तो ये भाग्य रेखा के विषय में था। माइंड रेखा दो ब्रांचेस है, हालाँकि माइंड रेखा आपकी बत्तीसवें साल के बाद ज्यादा सक्रिय हो रही है। बत्तीस साल तक समस्याएँ याद रखना आप, दो दो ब्रांचेस से इंसान दिमाग के तेज होते हैं। हार्ट लाइन पर भी वर्तमान में समस्याएँ दिख रही है, काफी इमोशनल, इमोशनल धक्का। बाकी हार्ट लाइन ये भी आपके तीस वर्षों के बाद ज्यादा सक्रिय है। विष्णु योग का फॉर्मेशन है, रूटीन को फॉलो करने वाली है। कुछ ट्रायंगल्स के रूप में हथेली पर चीजें मौजूद है जहाँ पर से इसकी नेगेटिविटी को दूर करती है, लेकिन वर्तमान में समस्याएँ तो हैं, तो इस चीज को समझना है। बाकी खड़ी लाइंस आपके हथेली पर है, ये खड़ी लाइंस बेसिकली नहीं है। बैलेंसिंग डिस्टेंस काफी अच्छा है जहाँ पर से इंसान काफी तेज तर्राक होते हैं। और यहाँ पर से कुछ ट्रायंगल्स हैं, हालाँकि बचपन में कुछ दबाव के रूप में चीजें थी, तो मानसिक दबाव के रूप में आपकी जिंदगी पर चीजें हमेशा ही बनी रही होंगी, रही हैं, और आप टेंशन लेते भी बहुत ज्यादा है, तो मत लिया करिए। हालाँकि इसके रिगार्डिंग में मैं आपको उपाय अवश्य ही दे दूँगा। फिर देखिए स्ट्रांग आपकी मल्टीपल प्रॉपर्टी के योग छत्तीसवें साल के बाद, तो प्रॉपर्टी मिलने के बहुत ही अच्छे आसार जो आपके छत्तीस साल की आयु के बाद आ रही है। और यहाँ से भी देख लो कुछ आपके स्क्वायर्स हैं, यहाँ से भी कुछ आपके ट्रायंगल्स हैं, तो बेसिकली छत्तीस वर्ष के बाद प्रॉपर्टी के अच्छे योग हैं, वो मिलना है आपको। और आगे की भाग्य रेखा के विषय मैंने बता ही दिया, अच्छी ही है। और स्ट्रांग आपकी जीवन रेखा, आयु दीर्घायु एक मंगल रेखा के रूप में, मंगल काफी अच्छा ओवर पराक्रमी, कुछ टेंशन के लाइन है, हालाँकि आपके कुछ स्क्वायर्स है जो प्रॉपर्टी के योग को दर्शाती हैं, लेकिन कुछ टेंशन के लाइन भी है तो व्यक्ति चिंता करते हैं। आयु दीर्घायु है, हालाँकि आयु को लेकर वैसे टिप्पणियाँ नहीं होती, लेकिन इस बेसिस पर इंसान लंबा ही बचते हैं। और कुछ लग्जरी के प्रॉपर लाइंस तो व्यक्ति को लग्जरी का सुख मिलता है। बाकी शुक्र बहुत बढ़िया है, हस्बैंड तो कमाऊ होते हैं, नो डाउट, नो डाउट कमाऊ होते हैं, लेकिन प्रारंभिक स्ट्रेस के लाइंस थे तो वो स्ट्रेस में आप जिंदगी बिता ही रही हैं। मनी मैनेजमेंट के अच्छे योग है जहाँ पर से इंसान पैसे तो कमा ही लेते हैं, लेकिन आपकी हथेली जो है ना, आपकी जैसे शुक्र है, ऐसी महिलाएँ बहुत भाग्यशाली होती है अपने हस्बैंड के लिए भी, तो हस्बैंड को इस चीज को समझने की आवश्यकता है। बाकी प्रारंभिक स्ट्रेस के लाइन जो तकरीबन बत्तीसवें साल तक आपको परेशान कर सकती है। हालाँकि शुक्र अच्छा प्रॉपर लग्जरी का साथ साथ मिलेगा, इसमें कोई संदेह वाली बात नहीं है। शुक्र बहुत ज़बरदस्त है आपका, तो इस चीज़ को आपके हस्बैंड को भी समझना है। और बाकी स्ट्रांग आपके एक ट्रायंगल्स मौजूद है, इसका मतलब ये होता है कि इंसान कहीं ना कहीं अपने नेगेटिविटी से दूर हो रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं। थोड़े इरिटेशंस के लाइन है जहां पर से व्यक्ति कभी कभार इरिटेट हो सकते हैं। तो ये था इनके हथेली का पूर्णता विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए, लाइक कर दे, कमेंट कर दे, शेयर कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप पर्सनली में हस्त रेखा दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा whatsapp number डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।